दोस्तों, चेन्नई सुपर किंग के कैंप से तो बहुत बड़ी खबर निकलकर आ रही है, जहां तो बात अगर पहले खबर की करें तो चेन्नई के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी से जुड़ा है। वही बात दूसरी खबर की करें तो चेन्नई के बॉलर तुषार देशपांडे से जुड़ा है। दोस्तों, क्या है पूरा मामला बताएंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो अगर आप भी कप्तान महेंद्र सिंह धोनी और चेन्नई सुपर किंग के बड़े फैन हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 2024 की शुरुआत 22 मार्च से होने जा रही है। ऐसे में सभी टीमें अपनी अपनी तैयारी में लग चुकी है, पर अपने कप्तान महेंद्र सिंह धोनी तो फरवरी से ही प्रैक्टिस के लिए ग्राउंड पर उतर चुके हैं, जो दर्शाता है कि उम्र चाहे कितनी भी हो गई हो लेकिन उनका क्रिकेट प्रेम अभी भी कम नहीं हुआ है। दोस्तों, चलिए अब बात पहले खबर की करें तो चेन्नई सुपर किंग के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी से जुड़ा है, जिन्होंने प्रैक्टिस मैचों में लगातार आग बरसाए हुए हैं और अपने वीकनेस पर काम कर रहे हैं और 2024 को देखते हुए जोरों शोरों से तैयारी में लगे हुए हैं। एक रिपोर्ट की माने तो जिसका मैं दावा नहीं करता, नेट पर खेले 34 गेंदों पर ताबड़तोड़ पैंसठ रन ठोक डाले कप्तान महेंद्र सिंह धोनी और जिस प्रकार से चेन्नई के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी प्रैक्टिस कर रहे हैं, बाकी टीमों को बच के रहना होगा। सूत्रों की माने तो सीएसके के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी का यह आखिरी सीजन हो सकता है। ऐसे में कोई कसर छोड़ना नहीं चाहेंगे चेन्नई के चैंपियन। अगर 2024 का खिताब जीतने में चेन्नई की टीम सफल हो जाती है तो आईपीएल इतिहास में सबसे सक्सेसफुल टीम बन जाएंगी महेंद्र सिंह धोनी वाली चेन्नई सुपर किंग्स। वहीं बात दूसरे खबर की करें तो चेन्नई सुपर किंग के तेज गेंदबाज तुषार देशपांडे से जुड़ा है, जो एक प्रॉपर तेज गेंदबाज है, पर इन्होंने बड़ौदा के खिलाफ रणजी मैच में ग्यारहवें नंबर पर उतर के शानदार किंग्स। वहीं बात दूसरे खबर की करें तो चेन्नई सुपर किंग के तेज गेंदबाज तुषार देशपांडे से जुड़ा है, जो एक प्रॉपर तेज गेंदबाज है, पर इन्होंने बड़ौदा के खिलाफ रणजी मैच में ग्यारहवें नंबर पर उतर के शानदार शतक ठोक डाले, जिसमें उन्होंने 123 रनों की पारी खेलकर इतिहास रच दिया। ये चेन्नई के दृष्टिकोण से भी अच्छी खबर है, क्योंकि अगर चेन्नई की बैटिंग क्लैप्स करती है तो तुषार देशपांडे बैटिंग करना भी जानते हैं। धन्यवाद।